स्वागत है आपका विनायस की यूट्यूब चैनल पे आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे 25 जुलाई को जो टेस्ट हुआ था पॉलिटी का उसके 6 मार्कर्स को तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्ण पहला प्रश्ण पूछा गया है सम्विधान की आधार भूद संग्रचना तो सबसे पहले इसकी भूमी का कि सम्विधान की आधार भूद संग्रचना होती क्या है या सम्विधान की आधार भूद संग्रचना से तातपर क्या है तो इसका तातपर है समिधान में नहित उन प्रावधानों से है जो समिधान और भारती राजनितिक और लोगतांतरिक आदर्सों को प्रस्तुत करते हैं इन प्रावधानों को समिधान में संसोधन के द्वारा भी नहीं हटाया जा सकता है क्योंकि ऐसा न्यालयक ने व्यवस्था दिया है हाला कि समिधान में आधार भूद धाचे का उलेख मूल समिधान में कहीं नहीं है किन्तु न्यालय के विभिन वादों के नेड़ेओं के माध्यम से इसे इस पस्ट रूप से समझा जा सकता है क्योंकि न्यालय ने ही समिधान के आधार भूत संगरचना की जो संकल्पना है वो दी है और यह संकल्पना सबसे पहले 1973 में केश्वा नंद भारती मामले में चर्चा में आई तो इस प्रकात से हम लोग एक इसकी भूमिका लिख सकते हैं उसके बाद इसके अंतरगत क्या-क्या प्रावधान शामिल किया गया है तो लिख सकते हैं कि आधा न्याय पालिका के विभिन नेड़ों में इसे महत्त प्रदान करते हुए कई अन्य महत्त पुन प्रावधानों को संविधान के आधाद भूर धाची में शामिल किया गया है जो इस प्रकात से हैं इसे पहला न्यायक समिच्छा तथा स्वतंत्र और निस्पक्ष चुनाव यहां इंद्रा गांधी के मामले में आया था दूसरा समिधान के सर्वच्छता, समिधान के धर्मनेर पेक्षता, ब्यक्ति के स्वतंतता और गरिमा, मौलिक अधिकारों तथा नीत निर्धिसक्ष धानतों के बिच संतुलन, न्याय तथा प्रभावी पहुँच, कल्यान कारदी राज्य की अवधारना, संगवाद, लो स्विकार किये गया है, आप चाहें, तो इसके साइड में, जिस प्रकार मैंने लिख रखा, कौन सा प्रावधान, किस मामले के अंतरगत शामिल किया गया, उसे लिख सकते हैं, और यद याद नहीं आ रहा, तो कोई बात नहीं, तो भी चलिएगा, और अंत में इसको हम टाहएं दाथ नैय पालिका के वीवेक पर निर्वर करता है, यानि नैय पालिका जिस प्रकार से इसकी ब्याक्च्या करेगी, उसे उसी प्रकार इसे स्विकार किया जएगा, तो इस प्रकार से हम लोग को ये प्रशन chilliड करना है, दूसरा प्रशन पूछा गया था मौलिक अधिकारों का महत्तो या मूल अधिकारों का क्या महत्तो है तो सबसे पहले मौलिक अधिकारों के बारे में एक छोटी सी भूमिका कि मौलिक अधिकारों से तातपरे है राजनितिक लोगतंतर के आदर्सों की उन्नती से है ये अधिकार देश में ब्यवस्था बनाया रखने के साथी राजी की कठोर नियमों के विरुद नागरिकों को सुतंतरता प्रदान करते हैं ये विधान मंडल द्वारा पारित कानून के क्रियानिवेन पर ताना साही को मर्यादित करते हैं इनके प्रावधानों का उद्देश से कानून का राज इस्थापित करना है न की विक्तियों का और समिधान द्वारा बिना किसी भेद भाव के प्रतेक विक्ति के लिए मूल अधिकारों या मौलिक अधिकारों की गारंटी दी गई है इनमें विक्ति के लिए समानता सम्मान रास्ट्रहित और र देश में विदी के सासन की ब्यवस्था करते हैं, सामाजिक समानता एवं सामाजिक न्याय की आधात सिला रखते हैं, ये अल्प संखिकों एवं समाज के कमजोर वर्गों के हितों की रक्षा करते हैं, ये विदी के मौलिक सिद्धानत हैं, ये मौलिक इसलिए भी हैं क्योंकि जिसमें भौतिक, बौधिक, नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास शामिल है के लिए जरूरी है आवस्यक है तीसरा प्रशन पूछा क्या है केंद्री प्रशासनिक अधिकरण तो सबसे पहले इसके बारे में एक जानकारी जूभुमिका के तोर पर प्रस्तुत करना चाहिए कि समिधान का भाग 14A अधिकरण का प्रवधान करता है प्रवधान को 1976 के 42 में संसोधन अधिनियम के माध्यम से जोड़ा गया था अनुचे 323A और 323B क्रमसा अन्य मामलों से संबंधित प्रशासनिक न्याधिकरण या अधिकरण के प्रवधान करते हैं संसाद्वारा 1985 में पारित प्रशासनिक न्याधिकरण अधिनियम के अंतरगत C.A.T. यानि की Central Administrative Tribunal की स्थापना 1985 में की गई इसकी मुख्य पीठ दिल्ली में है और इसके अलावा वर्तमान में इसकी 17 नियमित पीठ है और 4 सर्किट पीठ है ये संब्रशन के बारे में बात कर ली हम लोगों ने इसमें एक अध्यक्ष यानि कैट में एक अध्यक्ष और अन्य सदस्य शामिल है जिनकी न्युक्ती राष्टपती के द्वारा की जाती है नाइक और प्रशाषनिक छेत्रों से कैट के सदस्यों की निक्ती होती है सेवा की अवधी 5 साले अध्यक्ष के लिए 65 वर्स और सदस्यों के लिए 62 वर्स जो भी पहले हो तक होती है अध्यक्ष या कैट का कोई भी अनिसदस्य अपनी कारेकाल के बीच में ही अपना इस्तीफा राष्टपती को भेज सकता है प्रशासनिक अधिकरण संसोधन अधिनियम 2006 के अंतरगत कैट में एक अध्यक्ष और 65 सदस्यों का प्रावधान किया गया है अर्थात हमने यहाँ पे इसकी वर्तमान संग्रचना के बारे में बता दिया कैट के पास निमलिखित सेवा छेतर के मामले में अधिकार हैं सर्विसेस से संबंदित अखिल भारती सेवा का कोई भी सदस्य संग के किसी भी सिवल सेवा या संग के तहथ किसी भी सिविल पत पर नियुक्त एक ब्यक्ति सदस्यों की कमी के बावजूत से संबंधिज जो अपनी सिकायते हैं उसको यहांगे दर्ज करा सकता है ध्यान रखिएगा संग के किसी भी सिविल सेवक को यहाँ प्रावधान करता है कि उनके वो कोई घृवानसे से हैं कोई शिकायति हैं उनकी सेवा से संबंद है उनकी जॉब से लेटे तो उसकी सिकायत वो कैट में कर सकते हैं सदस्यों की कमी के बावजोद मामलों के निप्टान में कैट ने महत पून भूमिका निभाई है इसके अनेग निर्णाय देश में सेवा छेत्र के विकास की दिसा में मेल के पथर साबित हुए हैं यहां सेवा छेत्र से संबंदित है कि जो अधिकारी हैं संग सरकार के जो संग के अधिकारी हैं सेवल सेवक हैं उनकी सेवा से संबंदित उनकी सर्विस कंडीशन से संबंदित जो मामले हैं जो उनके ग्रिवांसे से उसका निप्टारा कैट करता है अगला प्रश्ण है में लोगं का दल बदल विरोधी कानून या एंटी डिफेक्शन लौ तो सबसे पहले इसके बारे में कि यह कैसे आया या इसका प्रावधान कैसे किया गया या एक कानून है तो 92 समिधान संसोधन अधिनियम 1985 के द्वारा संसोधों तथा विधायकों द्वारा एक राजनितिक दल से दूसरे दल में परिदल परिवत्न के आधार पर डिस्क्वालिफाई के बारे में या निरहरता के बारे में यह प्राधान करता है इसके लिए सम्मिधान में एक नई अनसूची दस्वी अनसूची जोड़ी गई और इस अधिनियम को सामानित दल बदल कानून कहा जाता है या एंटी डिफिक्षन लौ कहा जाता है 91st Constitutional Amendment 2003 के द्वारा या इंक्यानवे सम्मिधान संसोधन अधिनियम 2003 के द्वारा दस्वी अनसूची के उपबंदों में एक परिवतन किया गया है इसने एक उपबंद को समाप्त कर दिया अर्थात अब विभाजन के मामले में दल बदल के आधार पर अयोगिता नहीं मानी जाएगी बसरते की ऐसे विभाजन में संबंदित दल के कम से कम एक तिहाई सदस्य शामिल हो और अनसूची 10 पैरा 3 में इसका उल्लेक है तो ये एक संचेप्त इसका विवरण और उसके बाद जो इसके उपबंद है यानि जो प्रावधान किये गए है वो लिखना है कि दस्वियन सूची में दल परिवत्तन के आधार पर सांसदों तथा विधायकों की निरहता साबित हो सकती है जैसे किसी सदन का सदस्य जो किसी राजनितिक दल का सदस्य है उस सदन की सदस्यता के निरहरक माना जाएगा यानि योग ये नहीं माना जाएगा या दिवा स्वेच्छा से त्याक पत्र दे दे यानि कि राजनितिक दल की सदस्यता को छोड़ दे या यदि उस सदन में अपने राजनितिक दल के निदेशों के विपरीत मद्दान करें या मद्दान में उन पस्तित रहे तथा राजनितिक दल से उसने 15 दिनों के भीतर छमादान न पाया गया हो तो इस तरह के कुछ यो प्रावधान है इसके अंतरगत उसको हम लोगों को इस उपबंदी के अंतरगत लिख देना चाहिए और इस कानून को भादत की नैतिक राजनिति में एक एतिहासी घटना के रूप में भी माना गया है इसने विधायकों या सांसदों को राजनितिक माइंडशेट के साथ नैतिक और समकालिक राजनिति करने को मजबूर कर दिया है दल बदल विरोधी कानून ने राजनिताओं को अपने बेक्तिगत लाफ के लिए दल बदलनी के लिए हतोत साहित किया है हलाकि इसी कई बड़ी कमिया भी है और यहां तक कि कई बाद या दल बदल को रोकने में विफल भी रहा है जैसा कि हम लोगों ने हाली में मध्य प्रदेश के मामले में देखा कि इस विदायकों ने स्टीफा दे दिया यानि उन सीटों को खाली कर दिया और उसकी बाद उन्होंने दूसरी पार्टी को जोइन कर लिया तो यह पूरी तरह से सफल नहीं है लेकिन एक प्रावधान है अगला प्रश्न है दबाव समूह या प्रेसर ग्रुप तो यह ऐसे हित समूह हैं इंट्रेस्ट ग्रुप से जो सारवजनिक नीतियों को प्रभावित करके कुछ विसेश हितों को सुरक्षित करने के लिए काम करते हैं वे किसी भी राजनेतिक दल के साथ कड़बंधन नहीं करते हैं तता अप्रत्यक्च रूप से काम करते हैं पदन तो ये बड़े ही पावरफुल ग्रुप सोते हैं जिसे ट्रेड यूनियन्स हो गई हैं किसानों के संग हैं तो इन्हें दबाव समू कहते हैं और इनकी कायर प्रणाली यानि कि इस प्रकार से काम करते हैं तो दबाव समू पिभिन समूदायों की मांगो और हितों का प्रती निधित्व करते हैं जिसे ट्रेड यूनियन्स हैं वो ट्रेडर्स की डिमांड को सरकार के सामने रखते हैं किसान संग हैं वो किसानों की मांग को सरकार के समक्ष रखते हैं ये लोगों को राजनितिक प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, मद्दताओं को सिक्षित और सुचित भी करते हैं और इस प्रकार भी राजनितिक सिक्षा को बढ़ावा देते हैं लोगतंत्र को मजबूत करने के लिए सामाजिक परिवत्तन के उद्देश को प्राप्त करने में दबाव समोह महत्यपूर्ण भूमिकानी भाते हैं दबाव समोह के माध्यम से नेती निर्माताओं को यह पता चलता है कि कुछ खास मुद्दों पर जनता के क्या अनुभव करती है या जनता क्या सोचती है या जनमत क्या कहदा है इन समोहों ने अपने प्रभाव का दूर्पयोग भी किया है और समय समय पर देश के सामने प्रत्कूल प्रस्थितियां भी उत्पन्न की है भारत में कई दबाव समोह मुख्य रूप से विंधानिक पद्धत्यों की माध्यम से सरकार को प्रभावित करने की कोशिस करते हैं जैसे कि हमले करना, आंदोलन, प्रदसन, तालाबंदी, आगजनी की घटना है तो यह इसका एक नकरातमक भेल हुए है थम लोगों ने पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों लिख दिया फिर भी ये लोग तंत्र में एक महत्वपूर्ण भूमी का निभाते है अगला प्रशन था राश्ट्री एकता परिसद या नेशनल इंटिग्रेशन काउंसिल इसका अगठा 1961 में किया गया था तत्कालीन प्रधान मंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वरा और इसका उद्देश से था सामप्रदाइकता, जातिवाद, छेत्रवाद, भासावाद और संकेरता की बुराईयों को निप्टाना या उनसे निपटना इनाइसी की पहली बैठक 1962 में हुई थी वास्तों में 1961 में पंडित नहरू ने एक बैठक बुलाई थी इन मुद्दों से पिचर्चा के लिए और अगले साल से ये बैठक कंटीनिवस कर दी गई तो उसी को राष्टी एक्ता परिशत का नाम दिया गया इनाइसी ने बस 1968 में हुई बैठक में विवित्ता में एक्ता धर्मों की आजादी धर्म निर्पिक्चता बराबरी सामाजी कार्थिक राज़तिक नय और सभी मुद्दों में भाई चारे को अपने उद्देश को घोसित किये थे इसका पूर जो कुल उद्देश है वो ये है कि राश्ट्री एक्ता को बढ़ावा दिया जाए यहाँ एक सरकारी सलाकारी निकाय है और इसकी अध्यक्चता प्रधान मंत्री स्वयम करते हैं इसमें कैबिनेट मंत्री बड़े बड़े उद्यमी मसहूर हस्तियां मीडिया प इस सिविल सेवे को उनको क्या-क्या सुरक्षाएं दी गई है तो यहां पे हम लोगों को मुक्हता जो संभिधान के अनुछे 311 में लिखित सुरक्षाएं है उनका वर्णन करना है उनको लिखना है जो कि इस प्रकार है कि संग्या राजी की सिविल सेवा के सदस्थी या अ अतलब हटाया नहीं जा सकता जो उसकी निक्त करने वाले अधिकारी के आधिनस्तों जैसे एक IS के अगर अपोइंट्मेंट राष्टपती के द्वारा होता है तो उसे राष्टपती ही हटा सकते हैं नीचे क्या कोई भी व्यक्ति उसे नहीं हटा सकता ऐसे व्यक्ति को बिना जाच के पद से नहीं हटाया जा सकता या पद से अवनत भी नहीं किया जा सकता और जाच में निमने बातों का ध्यान रखा जाता है कि उसके विरुद क्या आधोप है या उसे सूचित किया जाएगा सुनवाई का उसे प्रॉपर अफसर दिया जाएगा और 42 संभिधान संस सूधन अधिनियम 1976 के पूर्व सुनवाई का आउसर दो बार दिया जाता था पहले उसके विरुद आधोप के लिए और दूसरे जब शास्ती अधिरोपित करने का प्रस्ता होता था यानि उस पर दंड लगाने का प्रस्ता होता था अब 42 संभिधान के प्रस्चा यह नियम यानि कानून को परिवर्तित कर दिया गया है अगला प्रस्ता भासाई अलब संक्कों के लिए समिधान में क्या प्रावधान है तो सबसे पहले अनुछेद 29 और 30 का उलेख करना है कि अनुछेद 29 एक के अनुसार किसी भी सदस्तिकी लोग जो भारत के किसी राजी में रहती या कोई छेत्र जिसकी अपनी अंचलिक भासा है लिपी है या संस्क्रती है उसे छेत्र को संग्रचित करने का उन्हें पूरा अधिकार होगा ये प्रावधान ये प्रावधान जन प्रतनित्त कानून 1951 के अंतरगत किये गये अनुछे 31 के तहत सभी अल्प संक्यकों को धर संग्रचित को कहीं भी परिवासित नहीं किया गया मोलता संग्रचित में भासाई अल्प संक्रकों के लिए विशेष अर्धिकारी निक्त करने का प्रावधान नहीं था बाद में राज्य पुनरगठन आयोग की सिफारिश पर सात्वे संग्रचित संसोधन द्वारा एक न ज़्यक्ती की जाएगी, विसेस अधिकारी का यह कर्दब की होगा कि वह भासाई अल्ब संकुकों को संभिधान द्वारा दिये गए अधिकारों की सुरक्षा से संभंधित ममलों की जाच करेगा, अर्थात अगर उनके भासाई अधिकारों को कहीं भी हनन होता तो उनकी सम्मिधान में अभी वर्तमान में भासाई अलप संक्यों के लिए उपलब्द है अगला प्रशन पूछा गया है केंद्री सतर्कता आयूक यह एक सीर सस्त सतर्कता संस्थान है मतलब अपेक्स विजिलेंस बोडी है इंस्ट्यूट है जो किसी भी कारेकारी प्राधिकारी के नियंतरन से मुक्त है अर्थात ये किसी भी विभाग के अंतरगत नहीं आता तथा केंद्री सरकार के अंतरगत सभी सतर्कता गतिविदियों की निगरानी करता है साथ ही केंद्री सरकारी संगठनों में वेभिन प्राधिकारियों को उनके सतरकता कारियों की योजना बनाने, निस्पादन करने, समिच्छा करने एवं सुधार करने के संबंद में सला देता है उसकी बाद हमें इसकी संग्रशना लिखनी है, कि यहां एक बहुत सदस्तिय आयोग है, जिसमें एक केंद्री सतरकता आयुक्त और अधिक्तम दो सतरकता आयुक्त है, शामिल है केंद्री सतरक्ता आयुक्त और सतरक्ता आयुक्तों की निक्ति राश्ट्पती द्वारा एक समित्य की सिफारिस पर की जाती है जिसने प्रधान मंत्री, ग्रह मंत्री और लोग सभा में विवक्च की नेता शामिल होते है किंद्री सतरक्ता आयुक्त और सतरक्ता आयुक्तों का कारिकाल पद भाद ग्रहन करनी की तिथी से 4 वर्स या 65 वर्स की आयू जो भी पहले हो तक होता है उसके बाद इसका कारे केंद्र सतरकात लोगपाल सूचना प्रदाता यानि कोई भी जो इसके पास इंफर्मेशन हो मुखबीर या विशिल ब्लोवर या सचेतक या लोक सेवकों की कुछ स्रेडियों द्वारा भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम के तहत किये गए भ्रष्टाचारों की जाज कराने की शक्ती भी रखता है तो इसमें हम लोगों ने उसकी जानकारी सीवी सी के बारे में उसकी क्या भूमिका है क्या उसकी संग्रचना है और क्या वो कारी करता है तीनों बातों को शामिल कर लिया इसके बाद प्रश्ण पूछा गया है रास्ट्री मानवा अधिकार आयोग के कारे लिखिए तो सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा सा बताना होगा कि यह एक स्वतंत्र वैधानिक संस्था है जिसकी स्थापना मानवा अधिकार संग्रचन अधिनियम 1993 के प्रावधानों के तहत 12 अक्टूबर 1993 को की गई थी और इसके कारे निम लेखे थे कि पहला मानवा अधिकारों के उलंगन से सम्मदित मामलों की जाच करना मानवा अधिकारों के उलंगन से सम्मदित सभी नयाइक मामलों में हस्तक्षेप करने का अधिकार आयोग किसी भी जेल का दवरा कर सकता है और जेल में बंद कैदियों के इस्तिती का निरिच्छन एवम उसमें सुधार के लिए सुझाव दे सकता है मानव अधिकारों के छेतर में अनुसंधान का कारे भी अधिकार है आयोग के पास दिवानी अदालत की शक्तियां है और यह अंतरीम राहत भी दे सकता है इसके पास मुआवजे या हरजानी के भुगतान की सिफारिस करने का भी अधिकार है या राज्जी तथा केंद सरकारों को मानव अधिकारों के उलंगन को रोकनी के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाने की सिफारिस भी कर सकता है आयोग अपनी रिपोर्ट भारत के राष्टपदी के समख्च प्रस्तुत करता है जिसे संसत के दोनों सदनों में रखा जाता है तो इस प्रकार एनचार्सी या नेश्टनल हिूमन राइट्स कमिशन के कारियों को हमें पॉइंट वाज लिखने से उसका प्रस्टेशन बहतर हो जाएगा अगला प्रश्ण पूछा गया था कि अपराधिक विदी दंड प्रक्रिया या CRPC के तहत महिलाओं को क्या सुरक्षा प्रधान किये गए हैं तो ध्यान रखिएगा IPC अनि इंडियन पीनल कोड भारतिय दंड सहिता और CRPC दोनों अलग-अलग है इंडियन पीनल कोड में अपराधों का उल लेख है जबकि CRPC में उन अपराधों के लिए कौन सी प्रक्रिया अपना ही जाएगी दंड के लिए उसका उलेक है तो यहाँ पे आपराधिक विजी दंड प्रक्रिया में महिलाओं को क्या-क्या सुरक्षा दीगी है वो लिखना है आप लोगों को स्टेटमेंट रिकाॉड करवाने के लिए निजदा का अधिकार दिया गया CRPC की धारा 164 के अंतरगत रेप की मामले में पुलिस केस दर्ज करने से मना नहीं कर सकती महिला को इदिकार है वो कि किसी भी पुलिस स्टेशन में ये केस दर्ज करवा सकती है आदोपी महिला की तला केवल महिला अधिकारी ही कर सकती है या CRPC की धारा 51-2 में है महिला की मेडिकल जांच रिस्टर्ड महिला मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वादाई किया जाना चाहिए महिलाओं से पूछताच महिला कांस्टिबल या घर के सदस्या मित्र की उपस्तिती में उसके निवास पर हो सुरियास्त के बाद और सुरियोदे के पहले महिला को गिरफतार नहीं किया जाना चाहिए यदि आवस्यक हो तो प्रथम सेड़ी नाइक मेस्ट्रेट के अनुमती से महिला अधिकारी द्वारा ही अरिस्ट किया जा सकता है रेप और छेट़ाड के मामले में समय की कोई सीमा नहीं रखी गया है इसका तात्पर यह है कि अगर कई वरस ए पहले भी किसी महिला के साथ इस्तरह की अभधरता या इस्तरह का अपराद किया गया है तो वो महिला उसको कई सालों बाद या कभी भी उसके खिलाफ वो रिपोर्ट दर्ज करा सकती है वो समय सीमा में बंदित नहीं है और पुलिस को उसकी रिपोर्ट दर्ज करनी पड़ेगी रेप के मामले में पीड़ता की पहचान सुरक्षित रखना ये महिलाओं को एक तरह से सुरक्षा प्रदान करते हैं और अगला प्रश्ण को पूछा गया थाцо, सामाजिक विधान सामाजिक विधान सरकार के द्वारा पारित वे कानून है, वे अधिनियम है जो सामाजिक बुराईयों को दोर करने, सामाजिक विगटन को रोकने सामाजिक संगरचना के दोस्तों को समाप्त करने में सहायक, जो सामाजिक संगरचना है कि एक वर्ग उच्छ है दोस्ता वर्ग निम्न है तो उसके लिए भी कानून लाया गया था अस्प्रस्ता निरोधी कानून, सामाजिक सुधार लागू करने में सहायक, आदिवासियों को उचित संग्रच्छन पदान करते हैं स्त्रमिकों के स्थिति में सुधार के लिए मददगार हैं यहां पर अगर आप उधारण के साथ लिखें तो और भी बहतर हो जाएगा कि जैसे नावालिक बच्चों के उचित संग्रच्छन तो इसके ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं कि नावालिक बच्चों के विवाह पे प्याबंदी लगाई गई है उनको मजदूरी करने से रोका गया है महिलाओं की ससत्ती करण से लिख सकते हैं कि उनके खिलाफ जो हिंसा होती थी उसके खिलाफ कानून बनाया गया है तो उदाहरण के साथ लिखने पर ये पॉइंट्स जो हैं पूरी तरह से इसपस्ट हो जाएंगे और आपके उत्तर को बहुत ही मजबूत बना देंगे अच्छी नंबर प्राप्त करने के लिए उमीद करता हूँ इस model answer के माध्यम से आपको जरूर help मिलेगी आप ये ध्यान रखें कि क्या क्या हमें लिखना होता है किसी प्रशन को पढ़ने के बाद 10 सेकंड का टाइम कम से कम उसकी रूप रेखा बनाने के लिए दें और उसके बाद आप लिखना चालो करें धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो डिसकेशन में